आज फिर से खाना परोसने के लिए प्रमिला गई लेकिन सासु माने मना कर दिया और बड़ी बहु को आवाज देने लगी। प्रमिला को अपनी सास पर बहुत गुस्सा आ रहा था, वो अक्सर इसी तरह करती हैं। कल भी तो जब पूर्णिमा की पूजा के लिए हाथ बटाने गई, तो सास ने कहा तुम छोड़ो, बड़ी बहु कर देगी। कोई महमान आये तो खाने में क्या बनेगा, किसी की शादी में जाये तो उपहार क्या देना है, घर का कोई सामान खरीतना है तो बड़ी बहु, मतलब हर चीज में बड़ी बहु, प्रमिला को बहुत गुस्सा आता है सास की बड़ी बहु की रट से। किस रिष्टेदार के घर क्या ले जाना है, मैं भी सलाह दे सकती हूँ, लेकिन माजी को तो सिर्फ बड़ी बहु ही दिखती है। मारा घर पहले ऐसा ना था, बहुत गरीबी के दिन थे हमारे। पापा जी बचपन में चल बसे थे, मा ने बड़े कश्ट से हम लोगों को पाला है। भाईया, मैं और छोटी-छोटी दो बहने, चार छोटे बच्चों की पढ़ाई लिखाई का भार मा नहीं संभाल पा रही थी। तो भाईया ने पढ़ाई छोड़कर चाय पकोड़े बेचने का काम चुरू किया। दिन गुजरते गए, मा ने एक गरीब घर की घरेलू समझतार लड़की भाईया के लिए पसंद की। बहुत ही साधारन तरीके से भाईया की शादी हो गई। हम छोटे-छोटे भाई बहन भाई को देख कर बहुत खुश हो गए। भाभी ने आते ही मा के नक्षे कदम पर बहुत ही अच्छे तरीके से घर को संभाल लिया। गरीबी में भी वो भरपेट खाना अपनी सूजबूच से खिला देती थी। अगर मा कहती के बेटा इतने से सामान में पूरा महीना चलाना थी। भाभी की वो बहुत अच्छी जीवन संगिनी, माँ के घर की लक्ष्मी और हम लोगों की भाभी मा थी जो हमारी छोटी-छोटी आवश्यकताओं को घर के खर्च से ना जाने कैसे पूरा करती थी उनकी समझदारी मा को बहुत भाती थी घर में अच्छे पकवान प्रति दिन नहीं बनते थे इसलिए घर के सदस्यों के हिसाब से अच्छा खाना कम भी बने तो वो बड़ी कुशलता से खाना परोज देती कि सबकी थाली में आज का अच्छा खाना रहे दो बहनों की शादी भी साधारन तरीके से अच्छे घरों में हो गई जिसमें भावी का योगदान भी था भावी नहीं पार्की नजरों से दोनों बहनों के लिए लड़का खोजा था भावी पूरी तरह से इस घर के लिए समर्पित थी आज दोनों बहनें और जीजाजी अपना सुखी जीवन व्यतीत कर रहे हैं भावी के आए हुए दस साल हो गए हैं मां पूरी तरह से भावी पर निर्भर हो गई है उनका विश्वास है कि भावी हर काम को अच्छे से करेंगी भावी को अच्छे से पता है कौन से रिष्टदार कैसे हैं किन लोगों ने हमारे बुरे वक्त में साथ दिया इसलिए मां रिष्टदारों को उपहार देने की बाद भावी से पूछ दिये मेरी मां बुरी नहीं है मुझे विश्वास है जब उन्होंने भावी को इतने मन से अपनाया तो तुम्हें भी अपना लेंगी प्रमिला सुनील की बातों को बड़े ही मन से सुन रही थी लग रहा था कि सारी घटनाएं उसके आँखों के सामने घट रही है सुनील की बातों को सुनकर प्रमिला को लगा कि वो मांजी पर गुस्सा करके पाप कर रही थी वास्तविक्ता से परिचय होने के बाद प्रमिला का गुस्सा गायब हो चुका था तब ही बड़ी भावी प्रमिला को पुकारते हुए कमरे में आ पहुँची चलो खाना नहीं खाओगी आज तुम्हारी पसंद की खीर बनाई है मैंने मैंने सब को परोस दिया है और तुम्हारे लिए बड़ी कटोरी में खीर रखी है प्रमिला ने उठकर बड़ी भावी को गले लगा कर कहा भावी मुझे भी तुम्हारे जैसे ग्रिहस्ती चलाने के तरीके बतला दो जिससे माजी बड़ी के साथ साथ छोटी छोटी भी करे प्रमिला की बात सुनकर सुनील और भावी दोनों हसने लगे भावी ने प्रमिला की तरफ रुख करके कहा छोटी किसी को कुछ भी सीखना नहीं पड़ता समय और परिस्थिती हर ग्रिहनी को अपने तरीके से ग्रिहस्ती चलाने सिखा देती है कुछ समय अपने ग्रिहस्त जीवन को दो देखना धीरे-धीरे प्यार और अपने पन से तुम भी सब की चहेती हो जाओगी प्रमिला बड़ी भावी की बातें सुनकर खुश हो गई और उसका गुस्सा हमेशा के लिए गायप हो गया फिर से सासु मा की आवाज आई बड़ी बहु छोटी को बुला कर तुम दोनों खाना खालो मा जी की आवाज सुनकर भावी और प्रमिला किचन की तरफ खुशी-खुशी चल दी सुनेल भी अपने कामों में व्यस्त हो गया और मन ही मन घर की खुश हाली के लिए ईश्वर को धन्यवाद किया दोस्तों आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा शेर करिएगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक और ऐसे ही और भी इंस्पिरेशनल वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और फेस्बुक पर फॉलो करें हमारे पेज को धन्यवाद